शिमधोम रेमेडिस में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे रावन के बारे में कि रावन साथ काम करना चाहते थे पर वो साथ काम वो नहीं कर पाए आश्रे मास के शुकल पक्ष की दस्मे तिति को विज्या दस्मे का परो मनाया जाता है इस परो पर धर्म पर धर्म के जीत की रूप में मनाया जाता है धर्म गरंदों के अनुसार इसी तिति पर भगवान श्री राम ने रावन का वद्ध किया था आज हम आप वह बार बता र प्रकृति के विरुद्ध थी, उनसे अधर्म बढ़ता और आच्छस प्रविड्तियां और नियंत्रित हो जाती है, मैं आपको साथ काम के बारें बताने जा रहा हूं जो रावन करना चाहता था लेकिन नहीं कर पाया, वो चाहता था कि संसार से भगवान की पूजा समाप्त क इरादा था कि संसार से भगवान की पूजा की परंपरा को ही समाप्त कर दे, ताकि फिर दुनिया में सिर्फ उसकी ही पूजा हो, वो स्वर्ग तक स्रिणिया बनाना चाहता था, भगवान की सत्ता को चिनौति देने के लिए रावन स्वर्ग तक स्रिणिया बनाना चाहता ताकि जो लोग मौक्ष यात्वर्ण पाने के लिए भगवान को पूझते हैं वे पूझा बनकर रावन को ही भगवान माने है। वो सोने में सुवन्द डालना चाहता था। रावन चाहता था कि सोने मलद सुवन्द होनी चीए। रावन दुनिया भर के सोने पर खुद कबजा जमाना चाहता था। सोना खोजने में कोई परिशानी नहीं हो इसलिए हम सुवन्द डालना चाहता था। फिर काले रंग को गोरा करना चाहता था। रावन खुद काला था। इसलिए चाहता था कि मानव प्रजाती में जितने भी लोग का रंग काला हो वे गोरा हो जाए, जिससे कोई भी महिला उनका अपमान न कर सके। फिर वो चाहता था कि शराब से दुरगंद दूर हो जाए। रावन शराब से बद्दू भी मिटाना चाहता था था कि संसार में शराब का सेवन करके लोग अधर्म को बढ़ा सके रावन चाहता था कि मानव रक्त का रंग लाल से सफेद हो चाहे जब रावन विश्व व्यापी या विश्व विजय यातरा पर निकला धा तो उसने सैक्रो युद्ध किये कडोरो लोगों का खुन भाया सारी नदियां और सुरोवर खुन से लाल हो गये थे प्रकृती का संतुलन बिगडने लगा था और सारी देवता इसके लिए रावन को दोशी मान दे था तो उसने विचार किया कि रक्त का रंग लाल से सफेद हो जाए तो किसी को भी पता नहीं चलेगा कि उसने कितना रक्त बहाया है वो पानी में मिलकर पानी जैसा ही हो जाथा पर नहीं कर बाया तो धन्यवाद आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट देशिए धन्यवाद